दिल को धाला देने वाली खत्ना सामने आ रही है, मामला बिहार के तरफ का बताय जा रहा है। आप लोग कहानी में सुने होंगे और देखें होंगे नाग और नागिन की कहानी, पर कुछ ऐसा ही आपको नजारा देखनों को मिला है। बहुत ही दिनों से एक नाग और नागिन का चोड़ा एक सात रहता था। किसी कारण बस नागिन निवले के हाथ पड़ जाती है और निवला नागिन की लडाई होती है जिसमें नागिन को अपना प्राण खोना पड़ता है। जब नाग राजा को पता चलता है कि मेरी नागिन को किसी के द्वारा जान ले लिया क्या है तो नाग महराज अपने नागिन के बियोग में अपना भी प्राण कमा देन की इक्छा में बैठे हुए हैं। आप टीवी श्कीन पर साफ जाब देख रहे हैं हमें कि नाग महराज अपने नागिन के मिर्थ सौ के पास बैठ कर अपना भी प्राण कमाने के धिराक में हैं। नाग द्रावता को अपने नागिन के सुप में बैठे हुए देखकर धीरे धीरे फिर ही कठा हो गई। ऐसे सचे जोड़े को देखने के लिए साइब हम लोग का जीवन ही कम पड़ जाए।